Everyone welcome back to Pyrosoft. तो हमें अगले वीडियो में हमने For loop के बारे में देखा था और आज की वीडियो में हम For loop के एग्जाम्पल के बारे में कवर करने वाले हैं। वो एग्जाम्पल में हम एक से टेन या ट्वेंटी तक का सम कराने वाले हैं और अभी हम मल्टीप्लिकेशन का भी एग्जाम्पल देखेंगे आज के वीडियो में एक से टेन तक का। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो बिना देरी के। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे टोटल ले लेता हूँ। टोटल यहाँ पे मैं total is equal to zero लेता हूँ। सबसे पहले मैं टोटल वाला ही यूज़ कर सम एग्जांपल करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं For loop का यूज़ करता हूँ, फॉर आई इन रेंज। यहाँ पे आप मैंने आई वेरिएबल लिया है, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। ठीक है, यहाँ पे रेंज मुझे एक से टेन, वन से टेन तक का चाहिए सम, तो यहाँ पे मैं इलेवन तक For loop चलाता हूँ क्योंकि ये वन ज़ीरो से टेन तक का चलती है, टेन तक For loop चलती है। लेकिन हमें ज़ीरो का मतलब ज़ीरो का कुछ आप एडिशन कराओ तो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, कुछ होता नहीं है ज़ीरो से, इसलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी For loop ज़ीरो से टेन तक। तो अभी यहाँ पे मैं टोटल कर लेता हूँ, total is equal to total plus I. अभी मैं टोटल को प्रिंट कर देता हूँ, प्रिंट टोटल। तो यहाँ पे मेरे पास 55 आंसर आ गया। अभी इसी तरह से आप 20 तक का सम कराना चाहते हो तो आप यहाँ पे 21 लिख सकते हैं क्योंकि ये लूप 20 तक चलती है, या फिर आप यहाँ लूप को 1 से भी स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसको मैं रन नहीं करने वाला हूँ क्योंकि हमारा वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए। तो मैं यहाँ पे दूसरा एग्जांपल लेता हूँ, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ। मैं यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन एम यू एल नाम का है, मैंने एक वेरिएबल ले लिया, इसमें मैं वन असाइन कर देता हूँ। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप ज़ीरो असाइन कर दोगे तो ज़ीरो के साथ कोई भी मल्टीप्लिकेशन होगा तो वो डेफिनेटली ज़ीरो आने वाला है, इसलिए मैंने यहाँ पे वन असाइन कर दिया। फिर मैं यहाँ पे For loop चलाता हूँ, फॉर आई इन रेंज। मैं लूप वन से स्टार्ट करता हूँ क्योंकि आप ज़ीरो से स्टार्ट करोगे तो आपके पास डेफिनेटली आंसर ज़ीरो ही आने वाला है। तो वन से टेन तक का यानी इलेवन तक मेरी लूप जा, जानी चाहिए। अभी मैं यहाँ पे sorry multi M U L is equal to M U L multiplication I. अभी मैं एम यू एल को प्रिंट कर देता हूँ।
ठीक है, तो आप यहाँ पे आंसर देख सकते हो। तो आई होप आप सब लोग को ये वीडियो पसंद आई है, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसे लगते हैं। Thank you for watching my video. तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।